दबंगो ने गर में आग लगा कर उक्त भूमी पर किया कपचा जहां ज़त्पत भाराईच से खबर है दबंगो ने गरी बिकित की भूमी पर बने चप्पर को गिरा कर घर में लगाई आग आग से गरी बिकित के घर में रखा हुआ सारा गिरेश्टी जलकर राको गया और गरी बिकित को गाली गलोज देते हुए दबंगो ने उट भूमी पर कपचा कर लिया गया पुलिस को सूचना देने के बाद भी नहीं पहुँची मौके पर पुलिस पिरित बिकित ने नजदी के हुजूर पुर थाने में तहरीर देकर दबंगो खिलाफ कारवाही की मांग की है मगर पुलिस दबंगो के साथ मिलकर उल्टा ही गरीब विकित को ही फसा कर मुकदमा पंजी करवा दिया और अब पिरित बिकित नियाय के लिए तीन महें से थाने का चकर काट रही है मगर अब तक दबंगो के खिलाफ कोई कारवाही नहीं की गई है पुलिस द्वारा ऐसे में पुलिस पर बड़ा सवाल उड़ता है कि दबंगो के खिलाफ तीन महें बीचने के बाद क्यों नहीं कारवाही हुई क्या पुलिस को दबंगो से मिली है मोटी रकम यह पूरा मामला जन्पत बैराइच के खुजूर पूर थाना चित्र के गोपिया भैसाहा गाउं का है अब देखना यह होगा कि बैराइच के तेज तर्रार कप्तान साहिबा मामले को लेते हैं संग्यान या फिर बनी रहती है अंजान देखें पूर रिपोर्ट पेरताम सिंग के साथ क्या मामला है इसे आएंगे इसे जाएंगे और कुछ भी नहीं है अग्यान सिंग है और अंकु सिंग है और हनी सहाइं मता तारी अगले तीन महीना है अगले अगले अपन्वेरा के अगले अपन्वेरा के हैं जो यप्छी पन्वेरा है तेन महीना है